Chapter 2, अध्याय 2 देख रहे हैं, from trade to territory, यानी व्यापार से साम्राज्य तक। कंपनी अपना रूल कैसे एक्सपैंड करती है, हमने शुरुआत में बात की कि भाई ईस्ट इंडिया कंपनी है, कैसे अपना राजकाज बढ़ाती है। शुरुआत में हमने देखा कि केवल ट्रेड ही करना चाहती है ये कंपनी, बोलती है हम तो ट्रेड करेंगे। उसके बाद क्योंकि पॉलिटिक्स ऐसी आ जाती है, ऐसी व्यवस्थाएं आ जाती है कि उसको इस चीज़ पे उतरना पड़ता है, पॉलिटिक्स में आना पड़ता है। तो फिर बंगाल में शुरुआत होती है, वहाँ पर ये पपेट बिठा देते हैं, जैसे मीर जाफर हो गया, मीर कासिम हो गया, इन सबको बिठाते हैं नवाबों के जगह पे। लेकिन अभी भी कंपनी ने जो डायरेक्ट अटैक है, अगर कंपनी किसी जगह पे अटैक करना चाहती है तो उसने कभी भी डायरेक्ट अटैक नहीं किया, यानी कि मिलिट्री अटैक कभी भी नहीं किया। अपनी फोर्सेस से जो आक्रमण है, अगर वो इस टेरिटरी को नहीं जानती है, इस जगह को, इस प्रांत को नहीं, इस सूबे को नहीं जानती है, तो कभी भी कंपनी ने डायरेक्ट अटैक नहीं किया। उसके अगर अलग हटके देखा जाए तो कंपनी ने जब अटैक नहीं किया फिर क्या किया? पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल और डिप्लोमेटिक, यानी राजनीतिक तौर पे, ऐसे राजनीति को सोच के, आर्थिक तौर पे या डिप्लोमेटिक, डिप्लोमेटिक का मतलब ये होता है कूटनीति, इन तीनों के को लेके, इन तरीके जो यहाँ के हो सकते हैं उसको उन्होंने यूज किया ताकि वो पहले तो आगे बढ़ सके और फिर इसको एनेक्स करें। एनेक्स करना मतलब होता है इसको अपने कंट्रोल में, नियंत्रण में ले लेना पड़ता है। तो कहने का मतलब यह है कि डायरेक्ट मिलिट्री अटैक वो कभी भी नहीं करते थे अगर उस जगह को नहीं जानते। ये क्लियर हो गया। तो हुआ ये कि जब बक्सर हो गई, बक्सर हुई 1764 में, बक्सर की जब लड़ाई हो गई तो इन्होंने क्या किया कि कंपनी ने एक नई चीज शुरू की। उन्होंने क्या किया कि जितने भी इनके इंडियन स्टेट्स थे जहां पर इनकी ऐसी पकड़ थी वहां पर, और या जिनको इन्होंने कब्जे में कर लिया या फिर किसी तरीके से ये बक्सर में जैसे हराया, इन्होंने यहां पर एक रेसिडेंट को बिठाना शुरू किया। एक आदमी, इन्हीं का आदमी होगा, रेसिडेंट कह ले, और रेसिडेंट बेसिकली क्या था, वो पॉलिटिकल, राजनीतिक तौर पे और कमर्शियल, वाणिज्यिक तौर पे, पैसा, असली चीज तो पैसे थी, ट्रेड था ना, और पॉलिटिक्स यानी राजनीति कि भाई इनको फायदा रहे। जब भी आप, आप क्यों नेता का सम्मान करते हैं, आप एमएलए का, एमएलसी का क्यों सम्मान करते हैं, वो इसीलिए क्योंकि उनके पास पावर है। तो ये रेसिडेंट को ये यहाँ पर इनके दरबार में बिठा देते थे और इसका काम यही होता था, इस दरबार में बैठने का काम यही होता था कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है या कंपनी है उसकी जो भी इंटरेस्ट है, उसकी जो भलाई है, उसके बारे में ये रेसिडेंट सोचे, इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी. कौन? ये जो आपका रेसिडेंट्स है जो ये बिठाते थे।
बेसिकली क्या होगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी इस रेसिडेंट के थ्रू आपके उस स्टेट में इंटरफेयर कर रही है या इंटरनल अफेयर्स में उसका पूरा दखल है। वो ये डिसाइड कर सकती थी या डिसाइड करने लगी कि यहाँ पर एक राजा है या सरदार है, इसके बाद कौन सरदार होने वाला है, इस पद पे किसको बिठाया जाए, इस पद से किसको हटाया जाए। तो एक और चीज इन्होंने क्या किया कि ये तो एक तरीका था, दूसरा ये था कि वो करते थे सब्सिडरी अलायंस। सब्सिडरी अलायंस, ये सब्सिडरी अलायंस जो होता था यानी एक तरीके से ये सहायक संधि होती थी। सहायक संधि का मतलब ये होता है कि भाई आप जो, जैसे मान लीजिए बंगाल वाला एग्जाम्पल ले लीजिए कि आप जो है, मैं आपका इसका नाम बताऊंगा कहां कहां इन्होंने किया, कि आप जो है अपना फोर्सेस नहीं रखेंगे, आपके पास कोई सेना नहीं होगी, कोई भी आर्मी या कोई आर्टिलरी आपकी नहीं होगी इस स्टेट की, बल्कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो आपको आर्मी देगी, वो प्रोवाइड करेगी। आपको क्या करना है कि इस आर्मी के रखरखाव का पैसा और ये सारे जो इनकी इनकी जिम्मेदारियां हैं वो आपको पूरी करनी पड़ेगी। यानी कि हम आपको आर्मी देंगे, आपके पास आर्मी नहीं होगी। इसको हम सहायक संधि कहते हैं, यानी एक तरीके से सुरक्षा देने का काम कर रहे हैं। तो सब्सिडरी फोर्सेज यानी कि सहायक संधि का मतलब ये होता है कि भाई आपको पे करना है, मतलब उस पूरे जिस भी सूबे के बारे में बात हो रही है उसको इनको पेमेंट करनी पड़ेगी उस फोर्स के लिए, मेंटेन करने के लिए, इस ये जो सुरक्षा दे रहे हैं उसके लिए आर्मी को मेंटेन करने के लिए। अब इसमें एक प्रॉब्लम आ गई। प्रॉब्लम ये है कि कई ऐसे स्टेट्स थे, कई ऐसे सूबे थे, कई ऐसे प्रांत थे, कई ऐसे कहे कि जगह थी जहां के राजा या जो भी रूलर होंगे वो पैसे नहीं दे पाए, वो पेमेंट नहीं दे पाते थे। अब अगर पेमेंट देना नहीं हुआ, पेमेंट ये फेल कर गए, जो इनको सब्सिडरी अलायंस के हिसाब से तो इनको इन फोर्सेस के पैसे देने थे, तो ये क्या करते थे, उनका उनकी जो जमीन है या उनका जो इलाका है उसका एक पार्ट ही आप हथिया लेते थे, ले लेते थे, क्योंकि भैया आपको पेनल्टी तो लगेगी, हमने आपसे कहा कि आप अपनी सेना नहीं रखेंगे, कंपनी देगी आपको सेना और आप पैसे भी नहीं दे रहे हो, तो हम आपका एरिया ले लेंगे। ठीक है, जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो रिचर्ड वेल्जली, जो रिचर्ड वेल्जली है, वेल्जली है, जब वो गवर्नर जनरल रहे, वो रहे 1798 से लेकर 1805 तक। तो इन्होंने क्या किया कि जो अवध है, अवध का इलाका जो लखनऊ के आसपास का इलाका हो गया, वो जो अवध का इलाका है, ये अवध हो गया, इसका काफी पार्ट, बल्कि मैं कहूं कि आधा पार्ट कंपनी ने ले लिया। क्या कह के कि आपने पेनल्टी नहीं दी है, क्योंकि आपको तो सब्सिडरी फोर्सेस या सहायक जो फोर्सेस है उनको पैसा देना पड़ेगा। इसी तरीके से एक और जगह मैं आपको ले जाता हूं, वो एच वाई बी लिख रहा हूं, हैदराबाद। यह है हैदराबाद।
इसका भी बहुत सारी जो टेरिटरीज है वो इसी नाम पे, इसी नाम पे इन्होंने छीन ली या ले ली। ठीक है जी। यहाँ पर दो शब्द आए हैं, वो आपको समझना जरूरी है। एक तो रेसिडेंट्स के बारे में बता दिया वो कौन थे, उसके बारे में डिस्कशन हम नहीं करेंगे। इंजंक्शन और सब, सब सर्वियंस दो शब्द आए हैं। इंजंक्शन का मतलब होता है निर्देश, इंस्ट्रक्शन, और सब सर्वियंस का मतलब होता है सबमिसिवनेस, यानी कि दब्बूपन। दब्बूपन मतलब दबे हुए। अब रेसिडेंट बैठ जाएगा, कंपनी का, का आधिपत्य होगा, तो बस ये लोग तो केवल बस सुनेंगे ही। अब एग्जाम्पल दे देता हूं आपको, इनको देखिए, ये थे नवाब शुजाउद्दौला, ठीक है। अब इनको जब, जब बक्सर हो गया तो उसके बाद इनको सारी अथॉरिटी मैक्सिमम ये रेसिडेंट को और इन लोगों को देनी पड़ी, लेकिन फिर भी आप देखेंगे कितने आडंबर के साथ ये खड़े हैं, लेकिन जबकि इनकी सारी पावर छीन चुकी है। ओके, अब मैं बात कर रहा हूं एक बहुत इंपॉर्टेंट आदमी की। उनका नाम थोड़ा बड़े बड़े में लिखूंगा क्योंकि वाकई बहुत बड़ा आदमी है। इनका नाम है टीपू सुल्तान। कौन है? टीपू सुल्तान। ये है शेरे मैसूर, टाइगर ऑफ मैसूर। कहां? मैसूर के टाइगर। ओके, अब मैं आपको ये बताता हूं कि पहले मैंने आपको शुरुआत में बताया वो Trade करना चाहते थे, फिर पॉलिटिक्स में आ गए, फिर किसी तरीके से उन्होंने ये सब सहायक संधि वगैरह की, आ, कुछ कोशिशें करते थे कि भाई डायरेक्ट किसी पे अटैक ना करें, मिलिट्री अटैक ना करें, लेकिन ऐसा नहीं है। कई ऐसी जगह थी जहां पर कंपनी ने मिलिट्री अटैक किया जब उनको लगा कि भाई इनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट, यानी कि इनका जो Trade है या राजनीतिक और आर्थिक इनकी जो भी इंटरेस्ट है वहां पर कुछ घालमेल होने वाला है, उसको नुकसान पहुंचने वाला है, तो फिर इन्होंने डायरेक्ट मिलिट्री अटैक भी किया। ये एग्जाम्पल हम लेंगे मैसूर से। कैसे हुआ देखिए, दो साहब हैं, ये हैदर अली साहब है और इनका नाम तो मैंने बता दिया, ये टीपू सुल्तान है। टीपू सुल्तान हैदर अली के बेटे थे, यानी कि हैदर अली टीपू सुल्तान के पिताजी थे। ये दोनों ही जो लोग हैं, मैं इनका नंबर नाम वो बता देता हूँ, एज मतलब या इनका जो समय रहा, हैदर अली रहे 1761 से लेकर 1782 तक, और जस्ट उसके बाद 1782 से लेकर 1799 तक टीपू सुल्तान रहे। ओके, रूल किया इन्होंने। बड़ी कम उम्र में इनकी मृत्यु हुई। मैं बताता हूं कैसे हुई। पहली चीज ये समझ लीजिए कि ये जो दोनों थे, पहले ये फिर उसके बाद ये, ये बहुत ही तगड़े थे। तगड़े इसका मतलब ये पावरफुल रूलर थे, जिनको कहते हैं ना, जैसे जब औरंगजेब हुआ करते थे, या फिर उसके पहले हम अगर कोई नाम ले लें तो बाबर हो गए, इस तरीके के हम बोलते हैं कि भाई ये बड़े दमदार रूलर थे, क्योंकि औरंगजेब के बाद तो सब खत्म हो गया। इसी तरीके से ये मैसूर का एक इलाका है, वो उसके कंट्रोलर थे, उसके ये राजा या रूलर थे। ठीक है, अब मैसूर के पास क्या था, अब ये देखिए, ये हिंदुस्तान का अगर मैं आपको प्रायद्वीपीय पेनिनसुला दिखाऊं तो ये है मालाबार तट, ये है ये कोल, कोरोमंडल तट, सी कर देता हूँ, ये मारामंडल मालाबार तट है, ये कोरोमंडल तट है। तो ये जो मालाबार का तट है ना, ये वाला, ये जो कोस्ट है, यहाँ पर जो कंपनी आ, क्या करती थी, कंपनी यहाँ पर, यहाँ से पेपर लेती थी। पेपर क्या है? काली मिर्च। काली मिर्च का मतलब है गोल्ड, ब्लैक गोल्ड इसको बोला जाता था। और कार्डमम लेती थी वो, कार्डमम, ठीक है। तो इसमें आप और भी जोड़ लीजिए, इलायची हो गया, दालचीनी, इस तरीके से आप समझ लीजिए। तो मतलब स्पाइसेस लेती थी यहाँ से। अब हुआ ये कि 1785 जब बयासी में ये बने तो कुछ दो तीन साल बाद इनको समझ में आ गया कि ये कंपनी का क्या चक्कर है। इन्होंने क्या किया कि 1785 में जितने भी एक्सपोर्ट है यहाँ से जो बाहर की तरफ निर्यात हो रहा है, क्या क्या निर्यात होता था? चंदन यानी कि सैंडलवुड, चंदन, पेपर मैंने आपको बताया कि काली मिर्च, कार्डमम हो गया। तो ये जब सारी चीजें हैं, इसको इन्होंने अपने पोर्ट, जाओ जो भी इनका किंगडम था उसके जितने भी पोर्ट्स हैं, यानी कि जो जो पोर्ट क्या होता है जहां पर शिप आके रुकते हैं, वहां से जो एक्सपोर्ट हो रहा था, निर्यात हो रहा था, इन्होंने कहा कि बिल्कुल नहीं, यहां से कोई इन चीजों का एक्सपोर्ट नहीं होगा। इसके अलावा टीपू सुल्तान साहब ने एक बार एक काम और किया, काम किया। यहां पर जो लोकल ट्रेडर्स थे जो इनके साथ ट्रेड किया करते थे, उनको भी बिल्कुल कह दिया आप अंग्रेजों के साथ या कहे कंपनी के साथ कोई ट्रेड नहीं करेंगे। इसके अलावा टीपू सुल्तान ने क्या किया, जो फ्रेंच है उनके साथ अपनी अच्छी दोस्ती बढ़ाई और इन्हीं फ्रेंच ने इनकी जो आर्मी है उसको और स्ट्रांग कर दिया। तभी तो ये लोहा ले सके कंपनी से, तभी तो ये अंग्रेजों से लोहा ले सके, इसलिए इतना बड़ा नाम है। अब इन्होंने एक काम तो कर दिया कि भाई ये इन्होंने फ्रेंच के साथ एक अच्छे रिश्ते बनाए और अपनी जो आर्मी है उसको मॉडर्नाइज कर दिया, मतलब उस लेवल का बना दिया कि भाई अब हम अंग्रेजों के साथ टिक सकते हैं। लेकिन ब्रिटिश हो गए फ्यूरियस, इसमें क्लियर बताया गया है, ब्रिटिश हो गए गुस्सा। उन्होंने कहा ये ना हैदर अली और ये बाद में जो टीपू आ गए, ये एक तो हमारे लिए डेंजरस है, खतरनाक है, एरोगेंट है, मतलब बदतमीज है और एम्बिशियस है, बहुत ज्यादा इनकी सोच है, चलो इनके पर, पर कुतर दिए जाए, ऐसा इन्होंने सोचा। इन्होंने चार लड़ाइयां लड़ी, यानी कि जो हमारे मैसूर रूलर है, मैं दोनों का नाम लूंगा, और जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, उनके बीच में तीन लड़ाइयां हुई। कौन कौन सी लड़ाइयां हुई? पहली हुई 1767 से लेकर 69, दूसरी हुई आपकी 1780 से लेकर 1780 से लेकर 84 तक, तीसरी हुई 1790 से लेकर 1790 से लेकर 92 तक, और चौथी लड़ाई हुई 1799 में। बस ये जो लड़ाई थी ना, लास्ट बैटल, ये लड़ाई थी बैटल ऑफ श्रीरंगपट्टनम। क्या बोला मैंने? बैटल ऑफ, इसको देखिएगा, श्रीरंगपट्टनम, ठीक है, श्रीरंगपट्टनम बोले, श्रीरंगपट्टनम पटम बोले, इस यहाँ की लड़ाई थी क्योंकि बेसिकली ये इनकी राजधानी थी। किसकी? टीपू की ये राजधानी थी, कैपिटल थी, इस पे इसकी लड़ाई थी। अल्टीमेटली क्या हुआ कि ये टीपू सुल्तान को मार दिया गया। ये अपने कैपिटल को बचाते बचाते इन्होंने अपनी जान दे दी, प्राणों की आहुति दे दी, ठीक है। और उसके बाद इससे पहले जो मैसूर था, टीपू हैदर अली और टीपू सुल्तान के पहले इस मैसूर इलाके पे वोडियार्स, वोडियार्स इनका राज था, इन ये, ये इस राजवंश का राज था। तो इन्होंने क्या किया, क्योंकि टीपू सुल्तान को तो मार दिया इन्होंने, फिर टीपू सुल्तान की जगह इन्होंने वोडियार्स को बना दिया। कंपनी ने कहा कि वोडियार्स को यहाँ का वो बना दिया, रूलर बना दिया, और साथ में जो मैंने कहा सहायक संधि, सब्सिडरी अलायंस, ये इनके ऊपर थोप दी कि भाई ऐसा है, अब आप हमें पैसे देंगे, हम आपको सुरक्षा देंगे। तो जैसे वहां पर हुआ था जो मैं पिछला बताया, वो इनके ऊपर भी इन्होंने लाद दी। अब बहुत सारी चीजें हुई यहाँ पर, आप देखिएगा, बड़ा एक दुख की बात, मैं दो चार चीजें आपको बताऊंगा। यहां पर क्या हुआ कि ये, ये जो कॉर्नवालिस है, लॉर्ड कॉर्नवालिस, ये टीपू सुल्तान के बच्चों को इन्होंने बंधक बना लिया है। क्या हुआ था कि कंपनी और कंपनी की हैदर अली और टीपू से बहुत लड़ाई हुई, जो मैंने आपको यहां बताया। लेकिन 1792 में एक पूरी फोर्सेस, अब आप देखिए इसमें हिंदुस्तानी भी है, यानी मराठा, हैदराबाद के निजाम और कंपनी, इन तीनों ने जब मिलके हमला किया टीपू पे, तो इनके साथ टीपू सुल्तान यानी कि मैसूर और ये तीनों के बीच में एक संधि हुई। संधि हुई, संधि क्या थी? ट्रीटी। इन्होंने कहा कि भाई ऐसा है, अगर आपको बचना है तो आपको बच्चे हमें बंधक देने होंगे। तो बेचारे ये बच्चे इनको बंधक बना लिया गया। देखिए ऐसा भी कुछ हुआ है। एक और आपको कहानी बताता हूं यहाँ की। ये कहानी ले, ले जाने से पहले मैं आपको एक चित्र दिखाता हूं। ये जो है टीपू का एक मैकेनिकल, यानी मैकेनिकल क्यों है क्योंकि बताऊंगा अभी मैं आप क्या है। टीपू के पास था ये बहुत बड़ा सा एक खिलौना है, और इसमें जो टाइगर है, ये टाइगर एक यूरोपियन, एक यूरोपीय सोल्जर को उसके ऊपर है। ये जो हैंडल, इसको अगर टर्न किया जाएगा ना, तो हैंडल को टर्न करेंगे तो ये टाइगर जो है ये बाघ चिल्लाता है, रोर करता है, और सोल्जर जो है थोड़ा सा कसमसाता है, जैसे अगर कोई शेर आ जाए तो कैसे आप आवाज करोगे, उस तरीके से। ये जो खिलौना है ये आज जो विक्टोरिया है, एल्बर्ट, विक्टोरिया और एल्बर्ट म्यूजियम है लंदन में, वहां पर है। जब टीपू सुल्तान की मौत हुई, अब उनकी कैपिटल श्रीरंगपट्टनम में, चार मई सत्रह सौ निन्यानवे की बात है, तब उसके बाद ये जो ब्रिटिश है ये खिलौना लेके चले गए। ओके, अब एक कहानी आपको बताना चाहता हूँ, पहले ये बता दूं कि ये बैटल ऑफ श्रीरंगपट्टनम यहाँ जो हो रही है, आप ब्रिटिश देखिएगा, ये इलाका आपका जो है ये इसी जगह पे लड़ाइयाँ हुई हैं ये। और फ्रेंच यहाँ रहा करते थे, मैंने जैसे बताया फ्रेंच के साथ इनका बड़ा अच्छा ताल्लुक था, लेकिन उसके बाद जो हुआ वो तो खैर मैंने आपको बता दिया। एक कहानी मैं बताता हूँ, अब आप देखेंगे कि इसको, इनको शेर मैसूर क्यों कहा जाता है। टीपू सुल्तान को शेर मैसूर इसलिए कहा जाता है क्योंकि सच्चाई है या कहानी है जो भी है, एक बड़ी एक लेजेंड फेमस है उनकी, फोल्क फेयर कह सकते हैं, कथा, जातक कथा वगैरह, वो फेमस है। वो ये हुआ कि जब टीपू सुल्तान 1782 में जब ये रूलर बने, 1750 में पैदा हुए थे लेकिन ये 1782 में रूलर बने अपने पिताजी हैदर अली के बाद। ये जब शिकार पे गए फॉरेस्ट यानी जंगल, तो वहां वो एक अपने फ्रेंच दोस्त के साथ गए थे। यहां पर इनको मिल गया एक शेर, टाइगर, ठीक है, वैसे तो बाघ है लेकिन अगर आप हिंदी संस्करण देखें तो वहां शेर कहा गया, इसलिए इनको शेर, शेर मैसूर कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, इनको बाघे मैसूर नहीं कहा जाता, इनको शेरे मैसूर कहा जाता है, इसलिए मैं इसको शेर कह रहा हूं, लेकिन आपको दिख या टाइगर ही रहा है, ठीक है, शेरे मैसूर है। तो टाइगर इनके सामने आ गया। ये हुआ यह कि इनकी जो बंदूक है, इनकी जो पिस्टल है वो काम करना बंद कर दी, और इनका जो डैगर है, डैगर मतलब होता है कटार, कटार बड़े चाकू जैसे होती है, वो गिर गई। अब क्या करें, ये तो सामने है, तो इन्होंने इनके साथ लड़ाई लड़ी, मतलब टाइगर और इनके बीच में लड़ाई हुई, और किसी तरीके से इन्होंने वो डैगर उठाया अपना कटार, और उसके बाद इसको मार दिया, मतलब टाइगर को मार दिया। इसीलिए इनको कहा जाता है शेर Mysore, tiger of Mysore, tiger of Mysore. ये अंग्रेजी में टाइगर ऑफ मैसूर कहेंगे और हिंदुस्तानी हिंदी में इसको कहते हैं शेर मैसूर। तो थोड़ा समझिएगा, शेर अलग होता है, लायन होता है, टाइगर बाघ होता है। थोड़ा सा कंफ्यूजन है इसमें, ध्यान रखिएगा। हिंदी में वो शेर मैसूर कहा, शेर मैसूर कहा जाता है उनको, लेकिन ये टाइगर है, यहाँ टाइगर से लड़ रहे हैं। और ये भी आप जो देख रहे हैं टाइगर ही है, शेर नहीं है यहाँ पर कहीं भी। अच्छा, अब ये हुआ वॉर विथ मराठास। अब मैंने जैसे बताया कि भाई ये अब तो ये एनेक्सेशन कर ही रहे थे, ये इलाके अपने कंट्रोल में ले ही रहे थे। कौन? कंपनी। तो यहाँ मराठे की भी बात कर लेते हैं। मैं जो नाम लेने वाला हूं उनको यहाँ जरा ध्यान से देखिएगा। ये है मराठा एम्पायर, मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं 1760 का मराठा एम्पायर। इसमें ये सारा आ जाता है, ग्वालियर हो गया, इंदौर हो गया, पुणे तो था ही, ये नागपुर हो गया, ये सारे इलाके आपके अभी नज़र में आएंगे, मैं बताऊंगा आपको। तो मैं जा रहा हूं लेट एटीन सेंचुरी, यानी कि आप 1780 के आगे की बात समझ लीजिए। ये जो कंपनी का अब ये हो गया तर्क कि भाई अब तो मराठा आगे बढ़ रहे हैं, आपको पता है कि मराठा आगे बढ़ के पुणे से लेकर वहां तक पानीपत जाके वो लड़ गए थे, है ना। पानीपत की तीसरी लड़ाई वो अलग बात है, अफगान से हार गए थे। तो हुआ ये कि मराठा का पावर तो देख ही रहे थे वो। और 1761 की अगर मैं बात बताऊं, 1761 की बात बताऊं मैं आपको, थोड़ा सा इसको और पीछे ले जाता हूं मैं, 60 के करीब कर देता हूं। 1761 में यहां पर बड़ी फेमस एक लड़ाई हुई अफगान और मराठास के बीच में, क्योंकि मराठा बहुत आगे जा रहे थे और कई जगह पे कब्जा कर रहे थे, तो कई हिंदुस्तानी प्रांत भी मराठा के सपोर्ट में नहीं थे। तो इन्होंने इसका साथ दिया इनका अहमद शाह अब्दाली का, और मराठा हार गए 1761 में। तो उसके बाद जो मराठा का या मराठाओं का जो दिल्ली पे आधिपत्य करने का या कंट्रोल करने का जो इनका सपना था वो तो टूट गया, शैटर्ड, वो तो टूट गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि ये जो मराठा साम्राज्य है ये डिवाइड हो गया बहुत अलग-अलग पार्ट में, ठीक। जैसे अलग-अलग डायनेस्टीज में डिवाइड हो गया, सरदार में डिवाइड हो गया। जैसे आपका सिंधिया हो गया, होलकर हो गए, गायकवाड़ हो गए, भोसले, भोसले हो गए आपके नागपुर के। तो ये सिंधिया हो गया जो आप ग्वालियर में बता रहा था आपको। इसी तरीके से होलकर, ये आप इधर इस जगह पे आ जाइए, थोड़ा इंदौर वगैरह पे जगह पे आ जाइए। तो ये सिंधिया, होलकर, गायकवाड़ और भोसले इस बात में डिवाइड हो गया। लेकिन ये अभी भी अलग-अलग नहीं थे, ये सारे के सारे किससे गवर्न होते थे? ये होते थे गवर्न पेशवा से। और पेशवा आपको याद है, पेशवा कौन थे? जो सर्वोच्च मिनिस्टर थे, प्रिंसिपल मिनिस्टर थे। किसके राज्य से शुरू हुआ था ये? शिवाजी के राज्य से। तो जो सर्वोच्च लीडर थे वो बैठते थे पुणे में, पुणे उनकी राजधानी भी थी। तो एक तरीके से पेशवा जो पुणे में बैठते थे, प्रिंसिपल आपके जो सबसे बड़े उनके मिनिस्टर हुए, उन सब के अंडर में ये सारो सारे आते थे। कौन कौन से हो गए? सिंधिया, आपका गायकवाड़, होलकर और आपका भोसले हो गए। तो इनकी एक कन्फेडरेसी थी। कन्फेडरेसी का मतलब होता है अलायंस। जैसे मैंने आपको बताया ना, अफगान के साथ बहुत सारे लोग मिलके लड़ाई लड़ रहे थे मराठा से, तो इन्होंने एक अलायंस बनाया था। इसी तरीके से एक मराठाओं का एक अलायंस था, कन्फेडरेसी कहते हैं इसको, अलायंस। साथ में ये मिलके रह रहे थे, मतलब जो भी करते थे साथ में था इनका, इनके अंडर में थे, पेशवा के अंडर में। अब हुआ ये कि इतने पावरफुल और अच्छे खासे ये थे, जिसमें मैं दो नाम लूंगा, ये आप देख रहे हैं महादजी सिंधिया है, महादजी सिंधिया, और ये साहब है नाना फड़नीस। नाना फड़नीस ये बहुत जबरदस्त सोल्जर रहे, लड़ाके रहे और साथ में स्टेटमेंट स्टेट्समैन भी रहे, यानी कि राजनीतिज्ञ भी रहे, ये दोनों के दोनों। अब मराठा के साथ, मतलब एंग्लो मराठा वॉर, वॉर मराठाओं के साथ भी बहुत सारी लड़ाइयां लड़ी। किसने? कंपनी ने, ठीक है, सीरीज ऑफ वॉर। और उसके बाद सबड्यू किया, मतलब अल्टीमेटली इनको हरा दिया गया। कैसे? जो पहला वॉर था, फर्स्ट वॉर जो हुआ था, वो हुआ 1782 में, उसका खात्मा हुआ और कोई जीता नहीं इसमें। इसमें एक ट्रीटी ऑफ सलबल हुई, ट्रीटी ऑफ सलबल, कोई इसमें जीता नहीं। जो सेकंड एंग्लो मराठा वॉर हुआ वो हुआ 1803 से लेकर 5 तक। ये अलग-अलग फ्रंट में लड़ाया गया, लड़ा गया। और इसके बाद क्या हुआ कि जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने उनको उड़ीसा, और बहुत सारा जो इलाका है आगरा और दिल्ली, मतलब आप समझ लीजिए बहुत सारा नॉर्थ यमुना के, यमुना का जो नॉर्थ पार्ट है, ये यमुना होगी यहां पर, इसका नॉर्थ पार्ट क्या हुआ, ये तो दिल्ली आगरा का टेरिटरी मिल गई। ये दूसरे वॉर में हुआ। फाइनली जो तीसरा वॉर हुआ एंग्लो मराठा वॉर 1817 से लेकर 19 तक, इसमें तो इन, इनको मराठाओं को कुचल दिया गया, यानी कि ब्रिटिशर्स ने मराठाओं को कुचल, कुचल दिया। ऐसा इसमें क्रश लिखा है इसलिए बोल रहा हूं मैं आपको। पेशवा को क्या किया गया, यहां से उठाया गया और उनसे कहा ऐसा है आप जाओ कान, कानपुर। तो कानपुर के पास एक जगह है जिसका नाम है बिठूर। क्या जगह है? बिठूर। वहां इनको पेंशन पे भेज दिया गया कि ऐसा है आप उठिए जाइए बिठूर पे जाइए, ठीक। तो बिठूर पे चले गए और उसके बाद जितना भी कंट्रोल था, कंप्लीट कंट्रोल, कंपनी ने, कंपनी ने पूरा कंट्रोल कर लिया। जितना भी विंध्याचल के नीचे का इलाका मतलब साउथ का, वो भी इनके कब्जे में आ गया। इस तरीके से मराठा का इन्होंने खात्मा किया। अब आपको मैं एक चीज बताना चाहूंगा। देखिए यहां पर है the claim of paramountcy. Claim of paramountcy का मतलब यह होता है कि हम सबसे ऊपर हैं, हम सबसे बड़े हैं। अ, मुझे ऐसा लगता है इसको हम अगली बार करते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इसके बाद मैं आपको ये उसी से जुड़ा हुआ एक डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स भी बताऊंगा, ठीक। तो ऐसा करते हैं, इसको हम लेंगे अगली बार, क्लेम ऑफ पैरामाउंसी। ये बेसिकली पैरामाउंसी का मतलब होता है सर्वोच्चता, हम सबसे बड़े हैं, ये बताने की कोशिश की। अगली बार लेते हैं। शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।